हाय दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, प्रैक्टिस सेट के नए क्वेश्चन लेके हम आपके सामने पेश हो गए हैं। दोस्तों, पहला क्वेश्चन ही जल्दी से देख लेते हैं। दोस्तों, पाक स्ट्रेट यानी पाक जलडमरूमध्य कहाँ से सबसे नज़दीक है? महाराष्ट्र से, तमिलनाडु से, आंध्र प्रदेश से या उड़ीसा से? दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, थाईलैंड। दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों थाईलैंड सार्क देश का यानी सार्क का सदस्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीसरा है, नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? नौ पॉइंट जीरो, जीरो या टू पॉइंट टू या सेवन पॉइंट जीरो। दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो पॉइंट दो के लगभग होता है नींबू के रस का पीएच मान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किससे आप यू यूरी गागरिन को संबंधित करेंगे? अंतरिक्ष यात्रा से, राजनीति से, खेल से या विशुद्ध विज्ञान से? दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि अंतरिक्ष यात्रा से संबंधित हैं मेजर यूरी गागरिन, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पांचवा है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य का एक परिक्रमण करने में सबसे अधिक समय लेता है? प्लूटो, बुध, शुक्र, बृहस्पति। तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्लूटो। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, रिचर्ड एटनबरो की फिल्म गांधी में महात्मा गांधी का अभिनय किसने किया है? गिरीश कर्नाड, बेन किंग्सले, नसीरुद्दीन शाह या रिचर्ड गेरी। दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेन किंग्सले ने दोस्तों महात्मा गांधी का अभिनय किया है गांधी मूवी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन है, कपिल वस्तु संबंधित है महात्मा गांधी से, महावीर स्वामी से, भगवान कृष्ण से या भगवान बुद्ध से। दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कपिल वस्तु का संबंध भगवान बुद्ध से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट में है, भोपाल गैस कांड किस तिथि को हुआ था? तीन सितंबर उन्नीस सौ चौरासी, तीन अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी, चार नवंबर उन्नीस सौ चौरासी या तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी। दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल गैस कांड हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, फारेनहाइट पैमाने पर 98.6 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर यानी तापमान सेल्सियस पैमाने पर होगा। ब्लैंक दे रखा है तो सैंतीस डिग्री, चौवन पॉइंट सात डिग्री, इकसठ डिग्री या चौंसठ डिग्री। दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सैंतीस डिग्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन है, सामान्य व्यक्ति की सामर्थ्य होती है जीरो पॉइंट जीरो पाँच से दस अश्वशक्ति, जीरो पॉइंट जीरो पाँच से एक अश्वशक्ति या एक अश्वशक्ति या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो पाँच से एक अश्वशक्ति सामान्य व्यक्ति की सामर्थ्य होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो रक्ताल्पता यानी खून की कमी एक दशा है जो संबंधित है निम्न हीमोग्लोबिन से, कवकीय संक्रमण से, हार्मोन हार्मोन की अनियमितता से। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा निम्न हीमोग्लोबिन से दोस्तों संबंध है रक्ताल्पता का। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पूछा गया है पृथ्वी के पृष्ठ से पलायन वेग का मान लगभग कितना होता है, यानी किलोमीटर पर सेकंड में, पच्चीस, एक, पाँच या ग्यारह पॉइंट दो। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकंड होता है पृथ्वी के पृष्ठ से पलायन वेग का मान। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ध्वनि के शोरगुल का मापन होता है डेसिबल में, पास्कल में, प्रकाश वर्ष में या खगोलीय इकाई में। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डेसिबल में, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारिया शारापोवा को आप किससे संबंधित करेंगे? तैराकी, टेनिस, बैडमिंटन, पॉप संगीत। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों टेनिस से संबंध रखती है मारिया शारापोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, क्रिश्चियन सबसे अधिक किस राज्य में है, यानी क्रिश्चियन? केरल, नागालैंड, गोवा, कर्नाटक। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गोवा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुब मीनार का निर्माण किसके द्वारा पूरा किया गया? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान या बलबन। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इल्तुतमिश इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी की घोषणा कब हुई थी? 1919 में, 1920 में, 1922 या 1923 ईस्वी में। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 1923 ईस्वी में स्वराज पार्टी की घोषणा हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार मीनार को किसने बनवाया था, यानी किसने बनाया? हैदर अली ने, टीपू सुल्तान ने, ओली कुतुब शाही या औरंगजेब ने। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C Quli Qutb Shahi ने चार मीनार को बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, प्राकृतिक और गहरा बंदरगाह कौन सा है? कोलकाता, मुंबई, हल्दिया या विशाखापट्टनम। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा विशाखापट्टनम प्राकृतिक और गहरा बंदरगाह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, किसके शासनकाल में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किए गए थे? हिंद यूनानियों के में, कुषाण, मौर्य और ब्राह्मण। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हिंद यूनानियों के सिक्के जारी किए गए थे, यानी किसके शासनकाल में? हिंद यूनानियों के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन ही, राष्ट्रकूट वंश को किसके द्वारा, दोस्तों राष्ट्रकूट वंश को किसके द्वारा उखाड़ फेंका गया था? जयसेन, पुलकेशन द्वितीय, विक्रमादित्य षष्ठ या तैलप द्वितीय। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तैलप द्वितीय के द्वारा राष्ट्रकूट वंश को उखाड़ फेंका गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईसवां है, बीबी का मकबरा किसकी कब्र है? मुमताज महल की, नूरजहां की, गुलबदन बेगम की या हमीदा बानो बेगम की। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमीदा बानो बेगम की दोस्तों कब्र है बीबी का मकबरा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, किसके शासनकाल में मराठा संभाजी को फांसी की सजा दी गई थी? औरंगज़ेब, शाहजहां, जहांगीर, अकबर। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा औरंगज़ेब के शासनकाल में मराठा संभाजी को फांसी की सजा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, सम्राट अकबर द्वारा निम्न में से किसको जड़ी कलम का उपाधि प्रदान की गई थी? दोस्तों जड़ी कलम की उपाधि किसे प्रदान की गई थी दोस्तों? अकबर द्वारा। दोस्तों जल्दी से दोस्तों ऑप्शन देख लेते हैं, जड़ी कलम की उपाधि किसे दी गई थी? मोहम्मद हुसैन को, मुकम्मल खां को, अब्दुल समद को या मीर सैयद अली को? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, Mohammad Hussain को अकबर द्वारा जड़ी कलम की उपाधि से नवाजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नांकित में से कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील होता है? दोस्तों पानी में होता है बी और सी। दोस्तों आप देख सकते हैं option number C vitamin B जो एक वाटर सोल्यूबल विटामिन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम होता है। दोस्तों इसका होता है नाइट्रस ऑक्साइड यानी एन टू ओ, जो दोस्तों एक हंसाने वाली गैस होती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, चालुक्य शासक पुलकेशन द्वितीय ने किस नदी के किनारे हर्षवर्धन को हराया था? महानदी के किनारे, ताप्ती नदी के किनारे, नर्मदा या गोदावरी नदी के किनारे? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ताप्ती नदी के किनारे। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुरु अर्जुन देव किसके समकालीन थे? बाबर के, जहांगीर के, शाहजहां के, अकबर के? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जहांगीर के समकालीन थे गुरु अर्जुन देव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, अजंता गुफाओं की मूर्तियाँ दर्शाती हैं विभिन्न मुद्राओं में भगवान शिव, भगवान बुद्ध और उनका जीवन वृत्त, भगवान महावीर या ये सभी। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भगवान बुद्ध और उनका जीवन वृत्त। दोस्तों जो अजंता की गुफाएँ हैं वह दर्शाती हैं, गुफाओं में जो मूर्तियाँ स्थित हैं वह दर्शाती हैं भगवान बुद्ध और उनका जीवन व्रत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी है, तांबे की गेंद को गर्म करने पर इसका घनत्व क्या होता है? बढ़ जाता है, घट जाता है, वही रहता है, इनमें से कुछ भी नहीं होता। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाता है घट जाता है। जब तांबे की गेंद को गर्म किया जाता है तो उसका घनत्व क्या होता है? घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, गौतमी पुत्र सातकर्णी शासक था शुंग वंश का, कुषाण वंश का, राष्ट्रकूट का या सातवाहन का? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सातवाहन का शासक था गौतम पुत्र सातकर्णी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, द्वार समुद्र राजधानी थी चेरों की, यादवों की, पांडवों की यानी पांड्यों की या होयसालों की? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होयसालों की राजधानी थी द्वार समुद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, शरीर में लोहे की कमी से कौन सी बीमारी होती है? रिकेटस, रक्त क्षीणता, स्कर्वी या अतिरिक्त स्राव। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रक्त क्षीणता होती है जब दोस्तों आयरन की कमी हो जाती है बॉडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, मोनालिसा क्या है? ये एक चित्र है, एक धार्मिक ग्रंथ है, फ्रांसीसी गुप्तचर है या उपन्यास है? दोस्तों मोनालिसा क्या है? दोस्तों मोनालिसा एक चित्र है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? बैंगनी रंग का, लाल रंग का, हरे रंग का या नीले रंग का? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है आपकी स्क्रीन पर। दोस्तों इसे भी हम देख लेते हैं। मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या होती है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा सार्वजनिक क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व, यही दोस्तों मिश्रित अर्थव्यवस्था होती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जो बाकी के क्वेश्चन है उन्हें हम नेक्स्ट वीडियो वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे, अभी उसको थोड़ी देर में अपलोड करने वाले हैं। तब तक दोस्तों आप उसका वेट करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।